कि हालो फ्रेंड्स बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लस में इस वीडियो क्लस में dispatch करेंगे spotting error के कुछ new pattern के questions और ये questions IBP passive IPS Dire Cut, Milky pec Sounds the better geht पेश्चांक्ट के लिएंगे चलिए देखते हैं in nylon stimulus । देखे एक ये नया pattern है और इस pattern में आपको क्या करना है देखे नया pattern के जितने भी questions आ रहे हैं उनका simple सा मतलब यह है कि question को थोड़ा सा twist करके थोड़ा सा change करके एक अलक format में दिया जाता है ताकि students का जो original talent है या original intelligence है उसको check किया जा सके basic concepts और basic principles सारे same रहते हैं कि बन question को थोड़ा सा twist करके दिया जाता है ठीक है अब इसमें देखिए यहाँ पर थोड़ा सा पहले हम यह directions पड़ते हैं in each of the questions given below a sentence is given which is then divided into five parts out of which the last part is correct एक sentence दिया है और sentence को पांच part में divide किया गया है जिसमें से last part जिसको bold में दिखाया गया है वो already correct है ठीक है there is an error in three parts of the sentences and only one path is correct you have to choose the correct path as your answer मतलब जो last part है वो already correct है इसके अलाबा जो चार part है उसमें से तीन part गलत है और एक part सही है तो सही part को आपको देखना है तो इन चार parts में से जो grammatically सही आपको लग रहा है वो आपका आंसर है ठीक है तो इसमें ट्रिक यह हो सकती है एक तो यह हो सकता है कि आप इस पूरे sentence को पढ़ें और एक tricky यह दी method अपनाया जाए तो उसमें यह हो सकता है कि आप directly देख सकते हैं कि कौन सा पार्थ grammatically सही लग रहा है ठीक है जैसे यहां से हम देखते हैं इसको तुछा सा solve करने कोशिश करते हैं two years after accepting our justice is RM LORA committee RM LORA committee जो है राजेंद्रमल लोड़ा committee इसका नाम है और यह BCCI से related है BCCI में कुछ जो scandals हुए थे IPL के और कुछ reforms को लेके इसने कुछ recommendation suggest किये हैं तो उसके बारे में है यह RM LORA committee तो चुकि यह committee एक particular committee है ठीक है इसके लिए इसलिए इससे पहले हम A नहीं लगा सकते तो यहां पर यह पार आपका गलत हो गया यानि की फर्स पार आपका गलत हो गया अब दूसरा बार देखिए committee's recommendations चुकि जो recommendations हैं जो सिफारिसे हैं वो committee की है committee ने दी है तो इसलिए committee के आगे आपस्ट्रफियस आप लगा सकते हैं यह सही है committee's recommendations the Supreme Court has now the Supreme Court singular है तो has लगाना सही है now सही है extended now के साथ extended लगाए जो की third form है तो इसका मतलब has का प्रियोग यहां पर सही है तो अब आप देखिए second part second part आपने देखा और second part को देखने के बाद हम यह पता लगा सकते हैं किस part में कोई गलती नहीं है तो यहां पर second part आपका answer हो सकता है तो इस तरीके से भी आप इन questions को कर सकते हैं ठीक है लेकिन देखते हैं आगे पड़ते हैं extended some concession to whom agreed देखिए concession यहां पर यह बूला जा रहा है कि Supreme Court ने कुछ concession दिये लेकिन किसको दिये to whom agreed की जगह अगरीब क्या है कि adjective है अगरीब का मतलब होता है जो विक्ति दुखी है या पीडित है उसको हम बोलते है अगरीब तो adjective किसको qualify करता है अगरीब करता है आपका noun या pronoun को तो यहां पर noun या pronoun होना चाहिए तो यहां पर यदि आप those लगाते हैं concession to those agreed those का मतलब होता है they people और they people में noun आपका आ गया तो यहां पर those कहना सही रहेगा whom का यहां पर कोई sense नहीं है concession to those agreed concession to those agreed by the rigorous rules which aim to revamp इस पूरे sentence का मतलब क्या है पूरे sentence का मतलब यह है कि two years after accepting justice rm luras committee recommendations the supreme court has now extended some concession supreme court ने extend किये हैं कुछ concession उन लोगों के लिए जो agreed थे जिनको जिनको किसी particular decision से पीडा हुई थी दुख हुआ था ठीक है बाइदा rigorous rules जो rigorous rules थे जो कठो rules थे उनसे कुछ लोगों को जो दुख हुआ था which aimed to revamp cricket administration in the country ठीक है तो इसमें हम क्या बोल ला है कि supreme court ने अभी extend किया है उन rules को जो की पहले लागू थे और जिनकी वज़े से कुछ लोगों को agree feel करना पड़ा तो यहां पर actually यह एम जो है यह इसकी जगे हमें बोलना पड़ेगा which aimed which aimed क्योंकि past rule को है यहां पर change करके बताया जा रहा है यहां पर यह बताया जा रहा है कि past में जो rules थे उनको extend किया गया है ठीक है तो इसलिए यहां पर आपका जो answer होगा वो second होगा second part में देखिए कोई गलती नहीं है अब यहां से हम फिर से देख लेते हैं एक बार first part में इसमें एक एक ही गलती है दूसरा part सही है तीसरे part में चौते part में इसमें चौते part में इसमें एम की गलती है एम की जगह एम दोना चाहिए पांचवा पार्ट ऑल्लेडी सही है तो इस तरही कैसे इसमें second part गलत है और यह पार देखिए बल्कुल सही है committees recommendations the Supreme Court has now तो आप directly second part directly आप जो correct part है उसको भी आप देख सकते है चलिए next question द स्टूर नि इस sentence मैं मैं कुछ मैंने कुछ meaning आपको नहीं बता पाए मीनिंग मैं थोड़ा सा बता देता हूं का मतलब होता है किसी मैं किसी को चूट देना ठीक है एक्रीव मतलब दुखी होता है रेकरस मतलब कठोर रूल्स जो होते हैं और रीप मैं Kaat अर्थ होता है किसी तीज को मोडिफाय करना उसको चेंज करना सको हम बोते हैं रीवैंप ठीक है तो यह है इसका और extended का मतलब उसको फ्रॉइसा और उसको extend कर देना और उसकी लिमिट बढ़ा देना ऊसका मोते इसमें हम देखते हैं in interpretation at statues if the language is not clear words have to be construed on the light of legislative scheme the object of enacting the provision and ultimate effect of adoption one or the other construction देखिए इस पर्टिक्रोर sentence में यह actually history से related sentence है और इसमें statue की बात हो रही है ठीक है in interpretation of statue होना चाहिए in interpretation of statue statue का statues का जब हम interpretation करते हैं उस पर जो कुछ लखा हुआ है उसको हम interpret करने की कोशिश करते हैं उसको हम समझने की कोशिश करते हैं in interpretation of statues in interpretation of statues होना चाहिए यह ठीक है interpretation interpretation मतलब उसका मतलब निकालना उसको समझाना in in interpretation of statue, यह of statue होना चाहिए, क्योंकि in interpretations at statue का कोई meaning नहीं है, at statue, at हम लगाते हैं किसी particular point के लिए, तो in interpretation of statue, if the language is not clear, words have to be construed, construed मतलब उसका मतलब निकालना, words have to be construed on the light of, देखे एक phrase होता है, in the light of, in the light of मतलब, मतलब उस context में उसको समझना है, तो यहाँ पर यह गलत हो गया, यहाँ पर at गलत हो गया, scheme the object of, चुकि यहाँ पर off लगा है, off पर एक proposition होता है, इसके बाद हम ing form लगाते हैं, तो यह सही है, scheme the object of enacting the provision and, आप देखे, आप पूरा sentence मत पढ़े, और इसके बाद देखे, यह वाला जो पार्ट है, थार्ड पार्ट, इसमें कोई भी गलती नहीं लग रही है, scheme the object of enacting the provision, तो थार्ड पार्ट इसमें सही है, the ultimate effect, जो कि ultimate यह होता है, वो एक ही होता है, तो इसलिए effects कहना यहाँ पर गलत होगा, और बागी पार्ट तो सही है, यह वाला पार्ट जो है, यह सही है, scheme the object of enacting the provision and third part जो है, यह सही है, तो direct, थोड़ा सा पढ़के भी आप इसको direct answer भी आप निकाल सकते हैं, और इस तरह एक question में, आप 8 से 10 second में, मेरे साबसे इसका answer आप आराम से निकाल सकते हैं, इस तरह एक is the study of the ends or purposes that things serve, things के आगे serve लगा है, things जो down है वो plural है, इसने serve कहना सही है, और teleology is the study of the ends, यह off वाले जो phrases होते हैं, इसमें हम दो बार दा लगाते हैं, ठीक है, teleology is the study of the, यह सही है, of the ends or purpose, that things serve, and Aristotle, Aristotle एक sociology में एक philosopher है, इनको हिंदी में अरस्तू बूलते हैं, Aristotle, तो Aristotle's emphasis, emphasis जो है वो Aristotle का है, इसलिए apostrophe is यहां पर सही है, on teleology has repercussions, repercussions का मतलब क्या होता है, दुश परिणाम, throughout his philosophy, यह sentence पूरा सही है, कहीं पे भी कोई गलती नहीं है, teleology एक science होती है, जिसमें हम ends और purpose, किसी चीज का purpose क्या है, किसी चीज के होने का reason, किसी चीज के होने का हम cause उसमें study नहीं करते हैं, किसी चीज के होने का purpose हम उसमें study करते हैं teleology में, तो यह जरूरी नहीं है कि आप sentence का मतलब निकाल पाएं, यह जरूरी नहीं है, और उसके बापजूर भी आप sentence को सही कर सकते हैं, तो इसमें आपका अंसर क्या होगा, इसमें आपका अंसर होगा, all are correct, तोकि इसमें किसी भी पाथ में grammatical mistake नहीं है, नेक्स पार्ट हम देखते हैं, the Congress would need to beat back the BJP in states, हम यहाँ पर एक future incident की बात कर रहे हैं, कि Congress को BJP को हराना होगा, the Congress would need to, हाला कि यहाँ पर वैसे बुट थोड़ा सा गलत है, क्योंकि बुट को हम imaginary situation में लगाते हैं, यहाँ पास्टेंस में लगाते हैं, बुट कहना यहाँ पर गलत है, हाला कि इस तरह के sentences को आप spoken English में बोल सकते हैं, वो सही माना जाएगा, लेकिन यहाँ पर grammatically would गलत है, would की जगे बिल होना चाहिए, the Congress will need to beat back the BJP, BJP से पहले जालगा है, यह सही है, in states, where the two parties are locked, two parties are locked की जगे क्या होना चाहिए, two parties are locked, two parties are locked, two parties को lock कर दिया गया है, या two parties lock कर दी गई है, इस हमार के बाद हम वर्पी थर्ड फर्म लगाते हैं, पैसे वोइस में, ठीक है, two parties are locked, in a head-to-head contest, otherwise, it will be difficult, एक सगेन इसको फिर से पढ़ते हैं, the Congress will need to beat back the BJP in states, where the two parties are locked, in head-to-head contest, otherwise, it will be difficult, किसकी बात कर रहा है हम, Congress की, कि Congress के लिए यहां पर क्या आया है, it, so it will be difficult for it, हम बोल सकते हैं, difficult through it, नहीं, difficult for it, to stitch together an effective and successful pre-poll and post-poll alliances, तो यहां पर इस पार्ट को आप देखिए, बाकी बाकी सारा पार्ट भूल जाई आई, आप इस पार्ट को देखिए, together and effective से पहले end लगा है, effective and successful, together and effective and successful, इस पार्ट में गलती बताईए, कहां पर है, इस पार्ट में कोई गलती नहीं है, यह पार्ट पूरे तरीके से सही है, ठीक है, इसलिए four पार्ट जो है, इसमें आपका answer होगा, क्योंकि fifth पार्ट तो पहले से ही सही है, बाकि के जो चार पार्ट जो उसमें से correct पार्ट निकालना है, तो four पार्ट इसमें सही है, और बाकि के तीन पार्ट में क्या गलती है, यह मैंने बताया आपको, कि यहाँ पर word की जगए will आएगा, second में two parties are logged होगा यहाँ पर, तो इस तरीके से four इसका answer होगा, next हम देखते हैं the supreme court, dismay upon union government, dismay का मतलब क्या होता है, दुख या निराशा या disappointment उसको हम बोलते हैं dismay, और dismay हमें किसी चीज़ के उपर होता है, जैसे किसी चीज़ पर गुसा रही है, किसी चीज़ पर दुख है, उसको हम बोलते हैं dismay, तो dismay के साथ यहाँ पर हम upon न लगाते हूँ, हम लगाएंगे over, क्योंकि upon हम लगाते हैं, जैसे मैं बोलता हूँ, जैसे हम बोलते हैं कि cat jumped upon the table, तो कोई physical movement, physical कोई चीज़ का जब movement होता है, तो उसके लिए हम upon proposition का use करते हैं, upon यहाँ पर गलत है, dismay किसी चीज़ के उपर हो सकता है, दुख या पीला या निराशा किसी चीज़ के उपर हो सकती है, the supreme cause dismay over, over कहना है यहाँ सही होगा, over union, government, engage, ठीक है, तो यहाँ पर आपका upon की जगए over आएगा, यहाँ पर engage, जब आप होते हैं, तो किसी चीज में engage होते हैं, engage in, engage in frivolous litigation by repeatedly filing applications, filing appeals on already settled identical question, देखिए थर्ड पार्ट दिखिए, यह बिल्कुल सही है, on already settled, मतलब ऐसे question, जो already जिन पर दिल्ड हो चुका है, settled हो चुके हैं वो, third part इसका सही है, ठीक है, third इसका सही answer आपका होगा, कुछ meaning देख लेते हैं, dismay कार्थ होता है, निराशा या disappointment, ठीक है, engage मतलब किसी चीज में best होना, फ्रबोलस मतलब मूर्खतपून, सिली, litigation मतलब जो कानूनी जो डाव पेज होते हैं, उसका हम बोलते हैं litigation, repeatedly मतलब बार बार, filing मतलब फाइल करना, appeal मतलब request, ठीक है, identical मतलब एक जैसे, law, put, onus का मतलब होता है, responsibility, onus, reform का मतलब होता है, सुधार, appeal का अर्थ होता है, request करना, ठीक है, repeatedly का मतलब बार बार, तो इस तरीके से, मैं सारे word meaning भी आपको बताऊंगा, और इस में मैं ये भी बताऊंगा कि कहां पर कौन सा part of speech, किस तरीके से part of speech को use किया जा रहा है, तरीके स्कुर्शन को जिकते हैं, Thomas Murray and Gilly are so, Gilly's are so impressed in the political and social insight, Hitlo Day display during his description of the countries around which he travelled, that they suggested he attach himself to some king at order to put his great knowledge, तरॉमस मूरे एंड गील्स आप सो इंप्रेस्ट इंप्रेस्ट आपको समझ में नहीं आ रहा है इसके वर्ड मीरिंग भी समझ में आ रहा है कॉंटक्स में नहीं आ रहा है उपर से देखने पर इस इंट्रेंस में ऐसा लगता है कि सेकिंड पार्ट जो है इसमें कोई गलती नहीं है आगर देख लेते आगर पर यहां पर यहां पर हमको बोलना होगा थो यह पार इसके गलत है इसमें इसमें सेकिंड पार्ट आपका सही है कि शोशल इंसाइट कोई टेक्टिकल टर्म है यह तो डिस्प्ले द्यूरिंग इस डिस्क्रिप्शन ऑफ सेकेंड पार्ट में कोई ग्रमेट के लेर नहीं है तो सेकेंड पार्ट इसमें सही आपका आंसर है कोई सभी देख देह तर ledger लिटर इंटां जुझे अई र्यूजफ थीज़र नरे सिफ यहां पर सब्जेक्टें नरे ट्रेटर सब्जूफ है है फीलडिशे न उसमें लगा चुछे नपले कि टास बीड़ुब है और यह किसी वेक्ति का नाम है तो ये है यहां पर object ठीक है तो यह सही है narrator Elmer को introduce करता है किस तरीके से as a brilliant scientist and natural philosopher ठीक है अब Elmer जो है आईलमर जो है वो एक ही व्यक्ति है तो इसलिए है यहां पर सही है है इसके साथ third form लगा दिया यह सही है ठीक है his experiments for a while for a while मतलब थोड़ी दिर के लिए तो यह सही है to marry the beautiful Georgiana तो यह question सही है इसमें कोई गलती नहीं है इसका answer होगा all are correct narrator मतलब describe करने वाला कोई व्यक्ति ठीक है यह noun है introduce का मतलब introduce करना यह verb है आईलमर यह किसी व्यक्ति का नाम है यह object है यानि noun है brilliant क्या है brilliant adjective है scientific noun है यह noun है यह adjective है यह article है एंड connector है natural philosopher क्या है philosopher noun है natural क्या है adjective है यह philosopher को modify कर रहा है ठीक है abundant मतलब छोड़ देना त्याग देना यह verb है abundant his experiment अपने प्रियोगों को छोड़ देना for a while मतलब थोड़ी दिर के लिए to marry the beautiful Georgiana beautiful adjective है और Georgiana किसी व्यक्ति का नाम है इसमें तो इसमें आपका answer होगा all are correct इसको दिखते हैं the uses of moderation by the central board of second education while finalizing while एक proposition है जिसके बाद हम ING form लगाएंगे तो यह सही है लेकिन moderation एक process है moderation के लिए हम uses नहीं बोलेंगे the use of moderation बोलेंगे यह गलत है by the central board of secondary origin question while finalizing class 12th marks beyond a Delhi High Court directive Delhi High Court directive के अंतरगत यह use of moderation को apply किया गया है तो यहां पर beyond का कोई sense नहीं निकल ला यहां पर हम मैं बोलना चाहिए under यहां पर a भी नहीं आएगा under the Delhi High Court directive poses the use of moderation क्या है singular है the use of moderation एक subject है जो की singular है इसलिए poses यहां पर सही है poses an immediate poses an immediate question of directive poses an immediate question of how various states votes of education that haven't adopted यहां पर actually immediate से पहले दा होना चाहिए डा इसलिए यहां पर वो सही गलत हो जाएगा इमीडियेट के इस्थान पर दा हो जाएगा state boards of education that haven't यह वाला पार बिल्कुल सही है यह वाला पार देखिए ध्यान से इसमें कोई भी गलती नहीं है फोर पार्ट सही है इसमें फोर आपका इसमें answer हो जाएगा ठीक है आगे यह question देखते हैं global financial major major मतलब जो बड़ा गुरुप होता है उसको हम होते है major global financial major credit सुसी यहां पर किसी company का नाम हो सकता है क्योंकि यहां पर beliefs लखा है तो इसका मतलब यह वर्व है और यह subject होगा ठीक है यह इसको modify किया गया है global financial major credit सुसी believes that the Indian equity market is in a worrisome zone worrisome zone मतलब zone मतलब एक location worrisome मतलब जो worrisome मतलब चिंता जनक ठीक है चिंता जनक zone में आ गया है यह Indian equity market is in worrisome zone due to a combination of global and domestic macro economic factors like high crude prices current account deficit and consecutive years of earning downgrade इस sentence में कहीं कोई गलती नहीं लग रही आप देखिए धांसे इसको और यह पूरा सही है इसमें आपका अंसर होगा और और करेक्ट कोशन नंबर टेन देखते साइंटिस्ट फॉर्म क्योंकि यहां पर क्रियेटेट आया है तो यहां पर होगा ट्यूंड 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 ठीक है क्योंकि साइंटिस्ट के लिए यह यूज क्योंकि साइंटिस्ट के लिए हमने यहां पर क्रियेटेट लगाया है तो यहां पर ट्यूंड भी कहना सही होगा गया तुन डा मॉलेकिल टू गीव अग्रीन फ्लोरा सेंस्टू है to help help के help के बाद हम क्या बोलते हैं किसी चीज में help करना to help in help के बाद फौर नहीं आएगा help in self imaging ठीक है तो कौन सा पार्ट इसमें सही है फिर से देख लेते हैं scientist from Indian Association for the Cultivation of Sciences first part इसमें सही है first part में कोई गलती नहीं है second part में है इसकी जगे have होगा यहाँ पर tuned होगा और यहाँ पर आपका in होगा fifth part already सही है तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा answer होगा first first आपका सही है इसमें ठीक है इस तरीके से इस video class में मैंने 10 spotting ग्रप की question मैंने बताये है मुझे उम्मीद है आपको यह समझ में आये होंगे यहीं कोई भी आपका feedback है कोई भी query है तो इन numbers पर और इस email ID के थूँ मुझे अपना feedback आप share कर सकते हैं तो इस video class में इतना ही अब मैं आपसे भी लूँगा next video class में thank you